सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का दो चैप्टर नहीं और नहीं चार चैप्टर, बल्कि आज के इस वीडियो में छः चैप्टर का कंप्लीट सॉल्यूशन होने वाला है। चैप्टर नंबर अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और तेईस, यानी कि अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। तो चलिए आज के इस वीडियो को पूरा एक्साइटमेंट के साथ देखना है, बीच में बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। हाँ, बीच में बोरिंग महसूस हो तो थोड़े देर के लिए आप लोग जो है ना वीडियो को स्टॉप करके थोड़ा एंजॉय कर लीजिए और उसके बाद से फिर वहीं से देखना स्टार्ट करना है, ठीक है ना। और हर एक क्वेश्चन का आंसर जो मैं कराऊंगी उसकी लिखने की बात नहीं कर रही हूँ, लिखना नहीं है, बस हर एक क्वेश्चन का आंसर जो मैं पढ़कर आप लोगों को बताऊंगी, जो मैं पढ़ूंगी और आप लोगों को समझाया जाएगा, उसको समझना है ताकि पता चले कि क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखा जाता है, लिखने का क्या तरीका होता है। और फिर बाद में तो आप लोगों को हमारे द्वारा तैयार किया गया क्वेश्चन आंसर कराया ही जाएगा। और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारी वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन यानी कि मुख्तसर सवालात से। मैं हर एक सवाल का जवाब पढ़ती चलूँगी और आप लोगों को लिखना नहीं है, जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बताई, लिखना नहीं है बल्कि हर एक क्वेश्चन का जब मैं आंसर पढ़ूँगी तो इसको समझना है आप लोगों को बस, और कुछ नहीं करना है। यानी कि स्टार्टिंग से लेकर अंत तक आप लोगों को लगातार वीडियो को देखते रहना है, हर एक क्वेश्चन का आंसर समझते चलना है। हो सकता है याद हो जाए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, याद हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं याद होता है तो क्वेश्चन का आंसर यानी कि जो जवाब है वो समझ में तो आना चाहिए ना, तो आप लोग समझते चलिए। देखिए, सबसे पहला सवाल है कि शायर ने बताया कि वह पत्थर नहीं है, उसने यह बात क्यों कही? तो जवाब में लिखा है, शायर मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां गालिब ने बताया कि वह पत्थर नहीं है। गालिब के इस कौल का पस मंज़र यह है कि जिस वक्त उसने शेर कहा था उस वक्त शायर नहायत कसमपरसी की हालत से गुज़र रहा था, इसलिए अपने एहसास की नज़ाकत का इजहार करते हुए यह बात कही कि मैं पत्थर नहीं हूँ जो बेहिस हो जाऊँ, मेरे अंदर भी एहसास है। ठीक है, ये तो आप लोग चैप्टर ऑलरेडी पढ़े होंगे, आप लोगों को याद ही होगा। मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो कहते हैं कि मैं पत्थर नहीं हूँ, मेरे अंदर भी एहसास है, मेरे अंदर भी जज्बात है, मैं एक ही जगह तुम्हारे दरवाजे पर नहीं पड़ा रह सकता, ठीक है, मैं भी एक इंसान हूँ। तो ये बात कहते हैं, इसीलिए ये बात कहते हैं शायर कि मैं पत्थर नहीं हूँ। ठीक है, ये हो गया जवाब। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि शायर ने अपने बारे में यह बात क्यों कही कि वह लौह है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं है। ये भी बहुत आसान है। लौह है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर का मतलब होता है दो बार लिखा हुआ हर्फ। ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ा रही थी चैप्टर, तो बताई थी ना। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि गालिब ने गज़ल के तीसरे शेर में यह बात कही है कि मैं लौह जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ।
इसकी वजह यह है कि शायर अपनी गुर्बत और मुफलिसी से हद दर्जा परेशान है और गुर्बत को मुआशरे में अच्छी नज़र से नहीं देखी जाती, इसलिए शायर लोगों की बदसलूकी से परेशान होकर यह बात कहता है कि लोग मुझे क्यों परेशान करते हैं, मैं हर्फ़ मुकर्रर तो नहीं हूँ कि दुनिया में बार बार आता रहूँगा। तो मिर्ज़ा गालिब जो है ना, वो आप लोग जानते हैं वो बहुत ज़्यादा गरीब थे, तो अपनी गुर्बत और मुफलिसी से वो हद दर्जा परेशान थे और गरीब लोगों को मुआशरे में समाज के लोग जो है ना अच्छी नज़र से नहीं देखते हैं, उनके साथ बदसलूकी करते हैं। तो इसी बदसलूकी से परेशान होकर शायर कहता है कि लोग मुझे क्यों परेशान करते हैं, मैं दो बार लिखा हुआ हर्फ तो नहीं हूँ कि एक को काट दो एक को मार दो तो फिर दूसरे से काम चल जाएगा, मैं बार बार इस दुनिया में आता रहूँगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि पहली गज़ल में शायर के किन तजुर्बों का बयान हुआ है। तो जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब गालिब की पहली गज़ल गालिब की ज़िंदगी की उस दौर की तख्लीक है जहां गालिब इंतहाई तंगदुस्ती, बेबसी और कसमपरसी की दौर से गुज़र रहे थे। चुनांचा उन्हें इज़्तिराब और बेचैनी से आरास्ता इस गज़ल के अशार से एक ख़ास मोड़ की तर्जुमानी होती है। तजुर्बों की सतह पर इस गज़ल के तमाम अशार ग़मवानदा से मामूर हैं और गालिब ने इन अशार में उन्हीं एहसासात की अक्कासी की है। बस हो गया आंसर। मतलब कि पहली गज़ल में शायर के तजुर्बों का जो बयान किया गया है उसी को यहाँ पर लिख दिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई क्यों हो गई, मतलब बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई, गज़लें गाने लगी तो फिर क्यों गाने लगी, ये आप लोगों को जवाब में लिखना है। तो देखिए लिखा गया है कि बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई कहने से गालिब का मकसद है यह है कि जब मिर्ज़ा गालिब एक शायर की हैसियत से मुग़लिया दरबार में पहुँचे तो दरबार में उर्दू शायरी का इतना चर्चा हुआ और उसको इतनी मकबूलियत हासिल हुई कि दरबार और दिल्ली का हर कस व नाकस शायरी की तरफ मुतवज्जा हो गया और शेर कहने पर आमादा नज़र आने लगा। यानी कि दिल्ली में शेर व शायरी का अच्छा खासा माहौल बन गया, सभी लोग शेर व शायरी करने लगे। इसी वजह से शायर मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, सुनकर मेरे नाले बुलबुलें भी गज़ल ख्वाह हो गई। यानी कि बुलबुलें भी गज़ल गाने लगी, दिल्ली का हर एक शख्स जो है ना गज़ल मतलब शेर व शायरी पढ़ने लगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पांचवा सवाल है कि शायर के मुताबिक मुश्किलें कैसे आसान हो जाती हैं। तो शायर मिर्ज़ा गालिब के मुताबिक मुश्किलात इंसानी ज़िंदगी का एक ऐसा नाकाबिल तरदीद हिस्सा है, इसलिए मुश्किलों को देखकर घबराना नहीं चाहिए। दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं जो अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात व मसाइब से दो चार नहीं हुआ हो। इसलिए आदमी को चाहिए कि जब मुश्किलात सामने आए तो उनका मुकाबला बहादुरी के साथ करना चाहिए। मुश्किलात को बर्दाश्त करते करते जब आदमी आदी हो जाता है तो वह मुश्किलात भी आदमी के लिए आसान हो जाती है। तो इस तरीके से मुश्किलों को आसान किया जा सकता है, ये शायर के मुताबिक। मतलब शायर जो बताए हैं कि मुश्किलें कैसे आसान हो जाती हैं, तो मुश्किलों से लड़ने से जो है ना मुश्किलें आसान हो जाती हैं। बस हो गया बात, वही बात यहाँ पर लिख दिया गया। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात देखिए, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि शामिल निसाब गज़लों की रोशनी में गालिब की शायरी से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। चलिए देखते हैं, यानी कि मिर्ज़ा गालिब की जो गज़ल हम लोग के सिलेबस में है उसी की रोशनी में मिर्ज़ा गालिब की शायरी के बारे में आप लोगों को लिखना है। आपको क्या लगता है मिर्ज़ा गालिब की शायरी के बारे में, अपनी वाकफ़ियत का इजहार करना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब शायरी के हिस्से में गालिब की दो गज़लें शामिल हैं। यह दोनों गज़लें गालिब की बहुत ही मारूफ गज़लें हैं। इन गज़लों में शामिल कई अशार आज भी ज़बान ज़द ख़ास व आम हैं। इनमें ज़िंदगी के तजुर्बात व मुशाहदात से मुतालिक एक होशमंद और हसास शायर के मानी खेज़ फ़िक्र व एहसास का बखूबी इजहार हुआ है। पहली गज़ल के तमाम अशार मज़ामीन के एतबार से एक एक दूसरे से अलग हैं, मगर इनमें मिजाज और तजुर्बे के एतबार से एक बाहमी रब्त और अंदरूनी वहदत पाई जाती है। एहसासात की अंदरूनी बेचैनी, इज़्तिराब और तिलमिलाहट से मुख्तलिफ़ रंगों से आरास्ता इस गज़ल के अशार एक ख़ास मोड़ की तर्जुमानी करते हैं। तजुर्बे की सतह पर इस गज़ल के तमाम अशार ग़मवांदा से मामूर हैं और बेकदर, बेतौक़ीर, कम हैसियत और बेमाया होने के एहसास की तर्जुमानी करते हैं। गालिब ने अपने ज़माने में जिस तरह की कसमपरसी, बेबसी और कममायगी की ज़िंदगी गुजारी है, उन अशार से इन हालात का हमें बखूबी इल्म होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरी गज़ल के हर शेर में शायर ने किसी न किसी मंज़र या तमाशे को दिखाने का त्योर दिखाया है और यह तमाम मनाजिर गालिब की फ़िक्र की नई जहतों और उनकी एहसास की रंगारंग मतनू लहरों को मुनफरद शायराना अंदाज़ में पेश करते हैं। किसी मंज़र या तमाशे के ताल्लुक़ से अपने मखसूस इस्तिफ़हामी और ख़ुद को दरियाफ़्त करने वाले होशमंद त्यूर के साथ गालिब इन अशार में मौजूद हैं। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि गालिब की दूसरी गज़ल के कोई दो अशआर की तशरीह कीजिए, यानी कि जो दूसरी गज़ल दी गई है मिर्ज़ा गालिब की, उसमें से किसी दो शेर की तशरीह करना है, यानी कि मानी बताना है। तो इसमें से कोई दो शेर उठा लिया गया है। देखिए, पहला है, मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल ख्वाह हो गई। और दूसरा शेर है, रंज से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी कि आसान हो गई। ये दोनों शेर की तशरीह यहाँ पर की गई है। देखिए, पहले शेर की तशरीह लिखी गई है कि पेश नज़र शेर मिर्ज़ा गालिब के ज़ेर निसाब दूसरे गज़ल से माख़ूज़ है। इस शेर में गालिब ने चमन से मुराद शेर व शायरी की दुनिया लिया है। चुनांचे फरमाते हैं कि मैं शेर व शायरी की दुनिया में क्या आया कि गोया शेर व शायरी का एक स्कूल खुल गया। अब शेर व शायरी का ऐसा माहौल बन गया और मेरी शायरी के कर्ब, तजुर्बात और एहसासात को देखकर हर तालीम याफ्ता आदमी शायरी से दिलचस्पी लेने लगा और गज़ल सुराई करने लगा। बालफाज देकर हम यह भी कह सकते हैं कि चमन के चमन की बुलबुलों ने भी अपने नाले व फरियाद का सलीका गालिब की शायरी से ही सीखा। यही गालिब की शायरी की इनफरादी खुसूसियत है, यानी कि विशेषता है। अब देखिए यहाँ पर दूसरे शेर की तशरीह किया गया है। ज़ेर नज़र शेर मिर्ज़ा गालिब के ज़ेर निसाब दूसरे गज़ल से माख़ूज़ है। इस शेर में गालिब दुनियावी रंज व अलम को झेलने और बर्दाश्त करने का सलीका सिखाया है। चुनांचा फरमाते हैं कि रंज व अलम दुनियावी ज़िंदगी में हर इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा है, इसलिए जब आदमी को रंज व अलम से दो चार होना पड़े तो बहादुरी से आजमाइशों का मुकाबला करना चाहिए। गालिब ने इस शेर में अपना तजुर्बा बयान किया है कि जब आदमी रंज व अलम का खोगर हो जाता है तो मुश्किलात जो है खुद ब खुद आसान नज़र आने लगती हैं। इसलिए इंसान को रंज व अलम व आजमाइशों से घबराना नहीं चाहिए। मुश्किलें जो होती हैं ना इंसान की ज़िंदगी में, तो ऐसा तो हो नहीं सकता है कि आएंगी नहीं, ज़िंदगी का हिस्सा है मुश्किलें, और इसी वजह से इंसान को रंज व अलम से, परेशानियों से, मुश्किलों से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उनसे लड़ना चाहिए, उनका मुकाबला करना चाहिए। और जब इंसान को इंसान के ज़िंदगी में मुश्किलें आती हैं ना, तो उसका आदी हो जाने के बाद वो मुश्किलें जो है ना खुद ब खुद आसान नज़र आने लगती हैं। तो वही बात यहाँ पर लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि गालिब की ज़िंदगी के हालात बयान कीजिए। बहुत ही आसान है, यानी कि हालात ज़िंदगी बतानी है मिर्ज़ा गालिब की, वो कब पैदा हुए, उनके बारे में वगैरह वगैरह, ठीक है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब मारूफ़ मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां मारूफ़ बगालिब का असल नाम असदुल्ला बेग ख़ां था। गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को आगरा में हुई। वालिद का नाम मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग और वालिदा का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम था। कम सनी में मिर्ज़ा गालिब के वालिद अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया, यानी कि कम ही उम्र के थे मिर्ज़ा गालिब, तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। चुनांचे चचा नसरुल्लाह बेग खान ने उनको अपनी परवरिश में ले लिया, लेकिन चंद सालों के बाद चचा भी राही मुल्क अदम हुए और अब गालिब बराह रास्त माँ इज़्ज़तुन्निसा बेगम की सरपरस्ती में आ गए। उनकी इब्तिदाई तालीम के बारे में कहा जाता है कि मौलवी मुअज़्ज़म साहब ने गालिब से फ़ारसी की तालीम हासिल की और उसी ज़माने में शायरी भी करने लगे। चूँकि तबीयत फ़ितरी तौर पर मौज़ू पाई थी, इसलिए शेरगोई में दुशवारी पेश नहीं आई। तेरह साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी लोहारो ख़ानदान की इलाही बख्श खां मारूफ़ की बेटी उमराव बेगम से हुई। शादी के चंद सालों के बाद गालिब ने दिल्ली में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। क़याम दिल्ली के दौरान गालिब की गालिब को माली तंगियों का सामना करना पड़ा था। ख़ानदानी वजीफ़ा के लिए उन्होंने कलकत्ता का भी सफ़र किया, लेकिन नाकाम रहे। जब मुग़लिया दरबार से उनका बाज़ाब्ता ताल्लुक़ हो गया तो उनके हालात मुआफ़िक होने लगे, लेकिन कुछ सालों के बाद ही गदर का वाक़या हो गया, यानी कि अठारह सौ सत्तावन का हंगामा हो गया, जिसकी वजह से सारी सारा का सारा मामला ही उल्टा पड़ गया। आखिरकार रामपुर के दरबार से वाबस्ता हो गए मिर्ज़ा गालिब और किला मुअल्ला का पेंशन भी अंग्रेज़ों ने जारी कर दिया। उसके बावजूद परेशान किन परेशान किन हालात में खातिर ख्वाह तब्दीली नहीं आई। इसी परेशानी के आलम में पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को मिर्ज़ा गालिब का दिल्ली में इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि गालिब की शायराना अज़मत उन्वान से एक मज़मून लिखिए, यानी कि गालिब की शायराना अज़मत ये टाइटल होना चाहिए और इस टाइटल से आप लोगों को मज़मून यानी कि निबंध लिखना है। गालिब की शायराना अज़मत, शेर व शायरी की दुनिया में मिर्ज़ा गालिब की इतनी शोहरत, इतनी अज़मत क्यों है, ये आप लोगों को बताना है। देखते हैं जवाब में लिखा गया है कि उर्दू शायरी के उफ़क़ पर मिर्ज़ा गालिब की शख्सियत एक दरख्शिंदा सितारे के मानंद है। गालिब ने उर्दू शायरी को एक नई ज़िंदगी बख्शी, उसे नया हुस्न बख्शा और नई रिफ़त व बुलंदी अता की। उनके कलाम में फ़िक्र व फ़िक्र व फ़न का हसीन तरीन इम्तिजाज़ है। कुदरत ने गालिब की फ़ितरत में शायरी का मलिका वदियत किया था और गालिब से पहले भी उर्दू शायरी की रिवायत थी जो कदीम भी थी और अज़ीमुल शान भी थी। मीर और सौदा जैसे शुअरा के कलाम से उर्दू शायरी का सुरमाया वक़ी था, लेकिन अंदाज़ बयान और मज़ामीन में दोनों ही लिहाज से गालिब ने इसे उरूज तक अता किया है। उन्होंने अपने कलाम में ज़िंदगी की अक्कासी और मोहब्बत की तर्जुमानी की। इश्क की फरसूदा मज़ामीन को उन्होंने भी नज़्म किया, मगर फ़िक्र व तख़य्युल के लिहाज से उसे नयापन और ताज़गी अता की। फ़िक्र व फ़न के लिहाज से कलाम गालिब की खुसूसियत हस्ब ज़ैल है, यानी कि विशेषता यहाँ पर बताई गई है मिर्ज़ा गालिब की शायरी की। सबसे पहली विशेषता है अंदाज़ बयान, यानी कि गालिब के कलाम की सबसे बड़ी खुसूसियत उनका मुनफ़रद अंदाज़ बयान है, जिसे तर्ज़ अदा, जिद्दत बयान वगैरह नामों से भी याद किया जाता है। गालिब का अंदाज़ बयान उर्दू गज़ल गोई में बिल्कुल नया था। दूसरा क्वालिटी है मुश्किल पसंदी। गालिब के कलाम की दूसरी खुसूसियत दुश्वार पसंदी है, यानी कि मुश्किल पसंदी। वह मामूली और सीधे साधे मज़ामीन को इस तरह बयान करते हैं कि वह दुश्वार फ़हम हो जाता है। तीसरा क्वालिटी रमज़िया अंदाज़। कलाम में गालिब की तीसरी खुसूसियात उसका रमज़िया अंदाज़ है, जो दरअसल किनाया की एक किस्म है। रमज़ व ईमा गज़ल की ज़रूरी लवाजिम हैं। गालिब ने इन दोनों लवाजमात को कमाल तक पहुँचाया है। फ़लसफ़ियाना मसाइल की पेशकश। कलाम गालिब ने पहली बार उर्दू शायरी को फ़लसफ़ियाना मसाइल से रोशनास कराया। गज़ल में तसव्वुफ़ तो पहले से मौजूद था, लेकिन उसमें फ़लसफ़ियाना जिद्दत तराजी न थी। गालिब ने पहली बार अपने कलाम में फ़लसफ़ियाना मसाइल को पेश किया, इसलिए उन्हें उर्दू का पहला फ़लसफ़ी शायर करार दिया जाता है। मानी आफरीनी।
गालिब ने ख़ुद भी अपने कलाम को गुंजनीय मानी का तिलिस्म कहा और यह शायराना ताली नहीं बल्कि हकीकत है कि उनका बेशतर अशार में मानी की एक दुनिया आबाद है। ख़यालात की वसीयत और बुलंदी नुक्ता आफरीनी और बुलंद परवाज़ी कलाम गालिब की अहम ख़ुसूसियत है। मुख्तसर यह है कि रिफ़त, तख़य्युल, हकीकत निगारी, शोख़ी व नज़ाकत, मानी आफरीनी, मुनफ़रद अंदाज़ बयान और फ़लसफ़ियाना मोशगाफ़िया वगैरह ऐसी ख़ुसूसियात है जिसने मिर्ज़ा गालिब को तमाम शुअरा पर गालिब बनाया और उन्हें बेपनाह मकबूलियत और शायराना अज़मत बख्शी। ये हो गया आंसर। अब यहाँ से मतलब कि यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर अठारह और उन्नीस कंप्लीट। अब यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है chapter number twenty, chapter number twenty और इक्कीस का, मुख्तसर सवालात से यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से। देखिए सबसे पहला सवाल है कि यगाना की गज़ल से अपनी पसंदीदा अपनी पसंद का इशार नकल कीजिए और अपनी पसंदीदगी का सबब बताइए। मतलब कि यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि यगाना चंगेज़ी की जो गज़ल है उसमें से आप अपनी पसंद का कोई शेर उठा लीजिए और वो आपको शेर इतना पसंद क्यों है इसका कारण आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए जवाब में लिखा गया है, एक शेर बता दिया गया है, मतलब कि यगाना चंगेज़ी की गज़ल से एक शेर उठा लिया गया है कि पहाड़ काटने वाले ज़मीन से हार गए, इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या। अब इस ये शेर पसंद क्यों है, इसका कारण क्या है, जवाब में लिख दिया गया है कि इस शेर की पसंदीदगी की ख़ास वजह है कि शायर ने इस शेर में एक तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा किया है, यानी शीरी और फ़रहाद के इश्क व मोहब्बत के वाक़यात को शायर ने इस शेर में बड़ी खूबसूरती से बयान किया है। शायर की इस्तिलाह में उस तरह के उस तरह की सनाअत को तलमीह कहते हैं, यानी कि शायर की इस्तिलाह में इस तरह की सनाअत को तल तलमीह कहते हैं। यानी कि ये जो तारीख़ी वाक़यात बयान किए हैं ना यगाना चंगेज़ी, शीरी और फ़रहाद की इश्क व मोहब्बत की जो वाक़यात पेश किए हैं इस शेर में, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, सनात, इसी सनात को क्या कहते हैं, तलमीह कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या, यहाँ ज़मीन में दरिया समाये हैं से क्या मुराद है। चलिए देखते हैं। जवाब में लिखा गया है कि इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं से ज़ाहरी मुराद शायर की फ़रियाद के वाक़े की तरफ इशारा है, यानी कि फ़रहाद ने जिस पहाड़ को खोद कर दूध की नहर निकाली, आखिरकार वह भी उसी मिट्टी में मिल गया। लेकिन हकीकत में शायर की मुराद ज़िंदगी के अंजाम और दुनिया की बेसबाती से है। कैसे कैसे मशहूर लोग दुनिया में हुए और आखिरकार ज़मीन में समा गए, इसी वजह से वह ज़मीन में दरियाओं के समाये होने की बात करते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दरियाए दरिया समाये हैं क्या क्या से क्या मुराद है। इसका मतलब यही है कि शायर बताना चाहता है कि इस दुनिया में बहुत ही मशहूर मशहूर बहुत ही करोड़ोपति अरबपति बहुत बड़े बड़े लोग हुए, लेकिन आखिरकार जब उनका इंतकाल हुआ तो वो इसी ज़मीन में समा गए। तो इसी वजह से कहा गया है कि दरियाए समाए हैं क्या क्या। तीसरा सवाल है कि समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता, यगाना दुनिया को समझाना नहीं आता क्यों कह रहे हैं? तो चलिए जवाब में देखते हैं। ज़ेर नज़र मिसरा यगाना चंगेज़ी की ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल के मक्ते का दूसरा मिसरा है। इस शेर में शायर अपनी खुसूसियत को सीफ़ राज़ में रखना चाहता है और बेक वक्त ज़ाहिर करना भी चाहता है। इसी बात को इसी बात की वजाहत शायर दूसरे मिसरे में करता है। शायर दुनियावी ज़िंदगी के तमाम नशीब व फ़राज़ से अच्छी तरह वाकिफ़ है, यहाँ तक कि उस दौर के सियासी हालात पर भी उसकी गहरी नज़र है। खुद समझने का दावा भी है और वह इन तमाम बातों को दुनिया को समझाने से कासिर है। इसीलिए शायर कहता है कि दुनिया को समझाना नहीं आता। यानी कि यहाँ पर शायर कह रहा है कि मुझे तो खुद समझ में आता है लेकिन दुनिया को समझाना नहीं आता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अशार की तशरीह कीजिए। यहाँ पर दो शेर दिया गया है। पहला है खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पे शक दिल में आए हैं क्या क्या। और दूसरा शेर है असीरो शौक़ आज़ादी मुझे भी गुदगुदाता है मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। ये दोनों शेर का आप लोगों को तशरीह करना है। तो देखिए, सबसे पहले शेर का तशरीह किया गया है कि पेश नज़र शेर यगाना चंगेज़ी की ज़ेर निसाब पहली गज़ल का मक्ता है। मक्ते के इस शेर में शायर ने अपनी ज़ात से लाइल्मी का इजहार किया है। चुनांचा खुद अपने आप को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ मुझे ख़ुद नहीं मालूम, ये मेरी हकीकत का सही इल्म खुदा ही है, खुदा को ही है, बल्कि ख़ुद अपनी ज़ात के बारे में मेरे दिल में तरह तरह के शकूक आते रहते हैं। इस शक की वजह से शायर ख़ुद अपनी ज़ात के बारे में मशकूक नज़र आते हैं। ठीक है, दूसरा सवाल है कि ज़ेर नज़र शेर यगाना चंगेज़ी के ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल का पांचवा शेर है। इस शेर में शायर ने तंज़िया लिहा तंज़िया लहजा इख्तियार किया है जो यगाना की शायरी की बुनियादी खूबी है। इसमें शायर ने ताल्ली का भी इजहार किया है, अपनी बुलंदी और मर्तबे का एहसास जिसकी कदरदानी कदर कदरदानी ज़माने के लोगों ने उनकी ज़िंदगी में नहीं की, उसी की झलक इस शेर में मिलती है। कैदियों से मुखातिब होकर कहते हैं कि आज़ादी का शौक़ मुझे भी गुदगुदाता है, लेकिन मैं अपनी हैसियत से आगे कदम नहीं बढ़ाना चाहता, यानी कि मुझे मुझे जो है ना अपने चादर से बाहर पाँव फैलाने नहीं आता, जितना है उतना ही मैं मैं पैर फैलाना चाहता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ से तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि अपने सबक के हवाले से यगाना की गज़ल गोई पर नोट लिखिए। तो देखिए जवाब में लिखा गया है यगाना चंगेज़ी की गज़ल गोई पर नोट लिखना है। ठीक है, देखिए लिखा गया है कि उर्दू शायरी की तारीख़ में यगाना चंगेज़ी की खिदमात को फरामोश नहीं किया जा सकता। खुसूसन उर्दू गज़ल गोई में चंद शुअरा ने अपना मखसूस छाप छोड़ा है, उनमें यगाना चंगेज़ी का शुमार भी किया जाता है। दबिस्तान अज़ीम आबाद के शुअरा में शाद और राशिख के अगर किसी गज़ल को शायर का नाम लिया जा सकता है तो वह यगाना चंगेज़ी का नाम है। यह अलग बात है कि तलाश मुआस में यगाना की ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा सफ़र में गुज़रा और वह अज़ीमाबाद से दूर ही रहें दूर ही दूर रहें, यहाँ तक कि उनका इंतकाल भी लखनऊ में हुआ। उसकी वजह इसकी वजह से वह उर्दू गज़ल के मंज़रनामे से अलग रहे, लेकिन उनकी गज़लों का जब बालस्तियाब मुताला किया गया मुताला किया जाता है तो पता चलता है कि उनकी गज़लों का रंग व आहंग बिल्कुल मुनफ़रद है। ज़ेर निसाब यगाना की दोनों गज़लें इस हकीकत की गमाज़ी करती हैं। मिसाल के तौर पर उनकी पहले गज़ल के तीसरे शेर का मिसरा पहाड़ काटने वाले ज़मीं से हार गए में एक मशहूर तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा किया गया है। शायरी की इस्तिलाह में इसे तलमी कहते हैं, यानी कि शेर व शायरी की दुनिया में हम इसे क्या कहते हैं, तलमी कहते हैं, जब शायरी में तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा किया जाए। ठीक है, फ़रहाद ने कभी शीरी को पाने के लिए पहाड़ काट कर दूध की नहर निकाली थी, लेकिन वह कोकन आखिर उसी मिट्टी का हिस्सा बन गया। यहाँ यगाना का हुनर यह है कि मज़कूरा तारीख़ी किस्से को बयानिया अल्फाज के फेरबदल के साथ बयान करने के बजाय ज़िंदगी के अंजाम और दुनिया की बेसबाती को पेश नज़र रखते हुए इसी वजह से वो रख सॉरी पेश नज़र रखते हैं। इसी वजह से वह ज़मीन से दरियाओं के समाये होने की बात भी करते हैं। मुख्तसर यह है कि यगाना चंगेज़ी की गज़ल गोई एक कामयाब गज़ल गोई है और गज़ल गोई की रिवायतों में एक नए बाब का इजाफ़ा है। दूसरा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अशआर की तशरीह मानवी रब्त को तलाश करते हुए कीजिए। देखिए, सबसे पहला शेर है कि दिल बे दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का मेहमा, वह आंसू क्या पिएगा जिसको गम खाना नहीं आता। दूसरा शेर है कि मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर मार के तीसर तीशे से मर जाना नहीं आता। चलिए इसका तशरीह कर लेते हैं। सबसे पहला शेर का तशरीह लिखा गया है कि ज़ेर नज़र शेर में यगाना चंगेज़ी की ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल का चौथा शेर है। इस शेर में भी यगाना चंगेज़ी ने क़ल्बी वारदात की तरफ इशारा करके मानवी तहो को पेश किया है। चुनांचा शायर कहता है कि दिल में अगर हौसला ना हो तो वह ज़रा सी ठेस में टूट जाता है। जिस दिल को गम खाने की आदत ना हो वह इतना कमज़ोर होगा कि आंसू क्या पिएगा। इस शेर में शायर ने ठेस जैसे मामूली और रोज़मर्रा के अल्फाज को इस्तेमाल करके गहरी मानवीयत पैदा कर दी है।
दूसरे शेर की तशरीह देखिए। पेश नज़र शेर यगाना चंगेज़ी की दूसरी गज़ल का तीसरा शेर है। इस शेर में शायर ने अपनी बात बड़े सलीके से पेश किया है। इस शेर में सियाक़ व सबाक़ के हवाले से नई मानवी तहें दरियाफ़्त की जा सकती हैं और फ़न के हुस्न से भी महफूज हुआ जा सकता है। यहाँ इस शेर में यगाना ने फ़रहाद की तरफ इशारा किया है, लेकिन मानवी सतह पर एक नई सूरत पैदा करके शेर की तहदारियत और मानवीयत में इजाफ़ा कर दिया है। इस शेर में यगाना ने अपनी फ़ितरत की अनानियत और ज़माना से मुकाबले की जज्बा का इजहार किया है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि यगाना किन मौज़ूआत को ख़ास तौर से गज़ल के पैराए में बयान करते हैं। तो यगाना चंगेज़ी के गज़ल की खूबी यह है कि एक ही मौज़ू को गज़ल में मुख्तलिफ़ पैराए में बयान किया है। कभी ऐसा भी होता है कि किसी मौज़ू को गज़ल में इस तरह बयान कर जाते हैं कि वह एक ख़ास लुत्फ़ दे जाता है, जैसे ज़ेर निसाब गज़ल के चौथे शेर में देखा जा सकता है, बुलंद हो तो खुले तुझ पे ज़ोर पस्ती का, बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या। यहाँ भी यहाँ भी ख्याल वही है जिसे आपने तीसरे शेर में पढ़ा था, लेकिन इस शेर में बुलंदी और पस्ती की मिसाल पेश की गई है। यहाँ यह नतीजा अख़ज़ किया जा सकता है कि यगाना अपनी बात को मज़ीद ज़ोरदार और पुरअसर बनाने के लिए एक ख़्याल को मुख्तलिफ़ पैराए इजहार अता करते हैं। इस तरह पाँचवें शेर को दूसरे मिसरे से पाँचवें शेर के दूसरे मिसरे को देखिए, वह लग्ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या, वह लग्ज़िश पे मेरी मेरे मुस्कुराए हैं क्या क्या। तो इस मिसरे से आप यहाँ इश्किया मफ़हूम भी ले सकते हैं और अहल ज़माना की नाकदरी या इसी अंदाज़ के दूसरे मफ़ाहिम भी ले सकते हैं। यह सब आपकी तबीयत और ज़ौक़ पर मुनहसर करता है। गज़ल की जो फ़नी तारीफ़ है उसके तहत गज़ल का हर शेर अपनी जगह मुकम्मल इकाई होता है, लेकिन जिस मिसरे पर आप गौर कर रहे हैं वह भी तन्हा एक मुकम्मल ख़्याल है। इससे पता चलता है कि यगाना चंगेज़ी ने एक ही मौज़ू को शेर के मुख्तलिफ़ पैराए में बयान किया है। चौथा सवाल है कि यगाने ने यगाना ने उर्दू गज़ल की तारीख़ में कौन सा तजुर्बा किया, उस मौज़ू पर एक मुख्तसर नोट लिखिए। आपने बहुत सारे शुअरा की गज़ल को पढ़ा होगा और उनके कलाम में अल्फाज की तरतीब रोज़मर्रा के इस्तेमाल से अलग पाते होंगे, लेकिन यगाना चंगेज़ी ने अपनी गज़लों में एक नया तजुर्बा किया है। वह यह उनकी ज़ेर निसाब गज़ल में हम बज़ाहिर मुसलसल नसरी नसरी तरतीब देख रहे हैं, उसके बावजूद उनकी गज़लों को पढ़ते हुए नस्र का गुमान नहीं होता है। यगाना का एक नया तजुर्बा यह भी है कि इस तरतीब को नस्र होने से बचाने के लिए क्या क्या की तकरार है। यह क्या क्या एक तरफ फ़न की ज़रूरत को पूरा करता है तो दूसरी तरफ ख़्याल को उसकी आखिरी हद तक पहुंचाने की कोशिश करता है।
दूसरी गज़ल में भी यगाना ने अपनी बातें इसी सलीके से पेश किया है। सियाक़ व सबाक़ के हवाले से यहाँ भी नई नई मानवी जहतें दरियाफ़्त की जा सकती हैं और फ़न के हुस्न से भी हज़ उठाया जा सकता है। इस गज़ल के तीसरे शेर में फ़रहाद की तरफ इशारा किया गया है, लेकिन मानवी सतह पर एक नई सूरत पैदा की गई है। इस गज़ल में यगाना के यहाँ इनानियत, ज़माने से नबर्द आज़माई और जज्बा और हौसला मौजूद है और दूसरे शेर में ज़माने से मुकाबला आराई की हौसला को अमली जामा भी पहना देते हैं। पांचवा सवाल है कि दुरुस्त मिसरों के सामने सही का निशान लगाइए। जो दुरुस्त मिसरा है उसके सामने सही का निशान लगाना है। जैसे कि देखिए, पेड़ काटने वाले नहीं, पेड़ नहीं, पहाड़ काटने वाले पेड़, ये भी नहीं होगा, ये भी गलत, ये भी गलत। पहाड़ काटने वाले ज़मीं से हार गए, ये सही है। और मतलब ये तीनों में से लास्ट वाला जो तीसरा है वो सही है। उसी तरीके से गम में अपने हाथ चूम लूँ, ना ना, ये तो नहीं होगा, आप लोग पढ़े होंगे, आप लोग को पढ़ाई हूँ ऑलरेडी पूरा गज़ल। खुशी में अपने कदम चूम लूँ, ये भी नहीं होगा। एक मिनट, खुशी में, हाँ ये ठीक है, खुशी में अपने कदम चूम लूँ तो ज़ेबा है, लग्जिशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या, हाँ ये ठीक है। तो ऑप्शन नंबर मतलब इसका सेकंड वाला जो मिसरा है वो सही है, ये तीसरा भी गलत हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल अशार में काफ़िया और रदीफ़ की निशानदेही कीजिए। यहाँ पर अशार दिए गए हैं और इस अशार को पढ़ना है और इसमें काफ़िया और रदीफ़ बताना है। तो डायरेक्ट जवाब ही यहाँ पर देखिए लिख दिया गया है। काफ़िया है नहीं आता है, क्यों नहीं आता? लास्ट में क्या है, नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता, इस वजह से काफ़िया हो गया। रदीफ़ हो गया शर्माना, लिखवाना, समझाना और मर जाना। आगे बढ़ते हैं। सातवां सवाल है कि खाना अलिफ के मिसरों को खाना बे के मिसरों से मुकम्मल कीजिए। दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का मेहमा, कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, मतलब ये हो गया, इसमें चला जाएगा। सरापा राज हूँ मैं, सरापा राज हूँ मैं, और उसके बाद से इसके बाद क्या होगा, क्या बताऊँ कौन हूँ क्या हूँ, नहीं ये भी नहीं होगा। सरापा राज हूँ, क्या बताऊँ कौन हूँ क्या हूँ, ये जो है ना, और पहला वाला का इसमें चला जाएगा, दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का महिमा, और सरापा राज हूँ मैं, क्या बताऊँ कौन हूँ क्या हूँ, और उसके बाद से मुसीबत का पहाड़ आखिर एक दिन कट ही जाए, किसी दिन कट ही जाएगा, तो मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, ये इसमें चला जाएगा। बहाना करके तन्हा पार उतर जाना नहीं आता, तो उतर जाना नहीं आता ये है। मुझे ए ना खुदा आखिर किसी को मुंह दिखाना है।
ये हो गया, वही मतलब जोड़कर यहाँ पर लिख दिया गया है डायरेक्ट जवाब में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि हस्ब ज़ैल अल्फाज की जिनसियत जुमलों के ज़रिए ज़ाहिर करें, यानी कि जिन्स बताना है, कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस, इसको आप लोगों को सेंटेंस में यूज़ करके, तो यहाँ पर तो ऑलरेडी बता ही दिया गया है। अदब, अदब सीखना ज़रूरी है, इससे ज़ाहिर हो जा रहा है कि अदब क्या है, मुज़क्कर है। शक, मुझ पर तुम्हारा शक करना सही है, यानी कि शक भी जो है ना ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। उसी तरीके से हौसला, तुम्हारा हौसला बुलंद है, हौसला भी मुज़क्कर लफ्ज़ है। ज़ात, खुदा की ज़ात बेनियाज है, ज़ात जो है ना ये मुअन्नस लफ्ज़ है। फ़रेब, किसी को फ़रेब देना ठीक नहीं, किसी को फ़रेब देना ठीक नहीं, यानी कि फ़रेब भी जो है ना ये मुज़क्कर लफ्ज़ है। लग्जिश, तुमसे मस्ती में लग्जिश हो गई, तो ये हो जाएगा मुअन्नस लफ्ज़। ख़ता, मुझसे ख़ता हो गई, ये भी मुअन्नस। आज़ादी जो है ना लफ्ज़ उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हिंदुस्तान को आज़ादी मिली, आज़ादी ये भी मुअन्नस लफ्ज़ है। दरिया, दरियाए गंगा का पानी साफ़ है, दरिया जो है ना ये लफ्ज़ मुज़क्कर है। आगे बढ़ते हैं, मुख्तसर सवालात स्टार्ट हो रहा है। यहाँ तक तो हम लोग ट्वेंटी वन चैप्टर तक कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है ये चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू और ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री चैप्टर का है। यहाँ पर ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है जो कि लास्ट चैप्टर है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, खलीलुर रहमान आज़मी की शायरी में कैसी कैफियत पाई जाती है? तो खलीलुर रहमान आज़मी अपने शायरी में गहरे इंसानी सोच की शमूलियत के लिए एहतराम की निगाह से देखे जाते हैं। रफ्ता रफ्ता उनकी शायरी में हज़न व मलाल की कैफियत बढ़ती चली गई। आखिरी ज़माने में उनके यहाँ मौत का एहसास और ज़िंदगी के सिमटने का अंदाज़ बार बार उभरता है। अपनी तवील बीमारी के दौरान तो उन्होंने वसीयतनामे भी लिख लिया था, लेकिन उस गम अंगेज़ी में ज़िंदगी के हक़ाइक़ से फ़रार के बजाय मुकाबला आराई देखने को मिलती है। ज़िंदगी की परेशानियों से उन्होंने भागा नहीं बल्कि उनसे मुकाबला किया। दूसरा सवाल है कि दूसरी गज़ल का काफ़िया और रदीफ़ अपनी कॉपी पर लिखिए। मतलब कि खलीलुर रहमान आज़मा खलीलुर रहमान आज़मी की जो दोनों गज़ल है उसका जो उसमें जो भी रदीफ़ और काफ़िया है आप लोगों को दूसरी गज़ल के रदीफ़ और काफ़िया को लिखना है। तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है, काफ़िया है तेरह और रदीफ़ है नगमा, बाला, दरिया, रास्ता, चेहरा, नीला और साया। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि नीला साहिबा से क्या मुराद है?
तो जवाब में लिखा गया है कि नीला साहिबा से शायरी की मुराद आसमान का साया है। इस शेर से ज़ाहिर होता है कि शायर रंज व अलम की हालत में भी रजाइयत की पहलू से मायूस नहीं है। यानी सूरज अगर शायर पर मेहरबान नहीं है तो क्या हुआ, सूरज तो कायनात का एक तिनका है। शायर को नीले आसमान के साए का पूरा भरोसा है, इसलिए शायर रंज व अलम की हालत में भी मायूस नहीं है। चौथा सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक़ उर्दू अदब की किस तहरीक से रहा? तो जवाब में लिखा गया है कि खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक़ उर्दू अदब की तरक्की पसंद तहरीक से रहा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। यही वजह है कि उन्होंने अपने तहकीकी मकाले के लिए इसी मौजू का इंतख़ाब किया। प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी की निगरानी में खलीलुर रहमान आज़मी ने अपना तहकीकी मकाला मुकम्मल किया। उनके मुकाब उनके मकाले का उन्वान उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक था, जो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में छप कर मंज़र आम पर आया, जिसे अब भी मेयारी तहकीकी मकालात के ज़मन में एक नमूने के तौर पर देखा जाता है। पांचवा सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी ने अपनी शायरी के किस बड़े शायर की इत्तिबा में की? तो जवाब में लिखा गया है कि खलीलुर रहमान आज़मी ने आम तौर से अपनी शायरी में मीर तकी मीर की पैरवी की है। खलीलुर रहमान आज़मी ने जिस ज़माने में अपनी शायरी की इब्तिदा की थी वह तकरीबन जदीदियत के आगाज़ का मरहला था। यही वजह यही वह ज़माना था जब शायरी में मीर तकी मीर की पैरवी को बड़े अहमियत हासिल थी। चुनांचा खलीलुर रहमान आज़मी ने अपनी शायरी में मीर की तक़लीद का ख़ासा ख़ासा इल्तिज़ाम किया है। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी की शायराना खुसूसियत पर रोशनी डालिए। तो जवाब में लिखा गया है कि उर्दू शायरी की तारीख़ में खलीलुर रहमान आज़मी एक अहम नाम है। आज़मी ने नज़्म और गज़ल दोनों असनाफ़ में अपनी मुस्तकिल शनाख्त कायम की है। उनकी शायराना खुसूसियत को तक़लीद मीर के पस मंज़र में देखना चाहिए। चुनांचा खलीलुर रहमान आज़मी की ज़ेर निसाब दो गज़लें इस हकीकत के गुमाज़ हैं कि उन्होंने अपनी गज़लों में मीर तकी मीर की तक़लीद किया है। उनकी गज़लों के अशार में गहरी महज़ूनियत छाई जाती छाई हुई होती है छाई होती है, लेकिन उनके यहाँ हज़न व यास की जो कैफ़ियत है उसमें अफसरदगी और नाउम्मीदी नहीं है और न ज़िंदगी से फ़रार की हालत है, बल्कि उन अशार में हमें ज़िंदगी से मुकाबला करने की तह तहरीक मिलती है। शामिल निसाब पहली गज़ल में शायर ने जो लफ्ज़ी निज़ाम कायम किया है उसे गौर से देखिए। मिसाल के तौर पर दुश्मन, साया गम, छाँव, अयादत, दिल ज़ख्म, टाँका, बददिमाग और ख़्यालों की शहर वगैरह। यह सिर्फ अल्फाज ही नहीं बल्कि अपने अंदर छुपे हुए गम व अफसरदगी का हमें बखूबी एहसास दिलाते हैं। साथ ही शायर की ज़िंदगी के गहरे तजुर्बात का भी हमें एहसास होता है। तो ये सभी अल्फाजों का यूज़ जो है ना खलीलुर रहमान आज़मी किए हैं, जो कि सिर्फ अल्फाज नहीं हैं, वो हमारे दिल के जज्बातों को जो है ना ज़ाहिर करते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा गया है कि इसी गज़ल में शायर ने बिछड़, उखड़, उधड़, बिगड़ और उजड़ जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया है। इन अल्फाज पर अगर गौर किया जाए तो यह नतीजा निकलता है कि शायर ने क़ल्बी वाक़यात के साथ अपने जज्बात की शमूलियत भी कर दी है, तभी इन अशार में दर्द और दर्द और ठेस की शिद्दत हद से ज़्यादा दिखाई देती है। दूसरी गज़ल में शायर ने इंसानी ज़िंदगी के गहरे तजुर्बात को पेश किया है। यह गज़ल यह गज़ल उसने ज़िंदगी के आखिरी दौर में कही जब वह हर कदम पर मौत की आहट सुन रहे थे। पहले शेर में वह मौत की बांसुरी पर ज़िंदगी का गीत गाने की बात करता है। यह शायर की रजाइयत पसंदी की बेहतरीन मिसाल है। शायर के ख़्याल में गम से हार कर बैठ जाने का नाम ज़िंदगी नहीं है, बल्कि दुश्वारियों से लड़ने और उससे नंबर उसे नबर्द आज़मा होने का नाम ज़िंदगी है और यही शायर का असल मकसद है जिसमें वह पूरी तरह कामयाब नज़र आता है। दूसरा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है कि खलीलुर रहमान आज़मी की अदबी खिदमात पर रोशनी डालिए। तो जवाब में लिखा गया है कि खलीलुर रहमान आज़मी एक साथ शायर और नक़ाद दोनों हैसियतों से अहमियत के हामिल है। शायरी में भी वह नज़्म और गज़ल दोनों असनाफ़ में अपनी मुस्तकिल अदबी शनाख्त कायम करने में कामयाब रहे। जदीदियत के आगाज़ के मरहला में जब पैरवी मीर को बहुत अहमियत हासिल थी, उस वास्ते से भी खलीलुल खलील साहब नासिर काज़मी और इब्न निशा के साथ नुमायाँ तौर पर पहचाने गए। उनकी किताब नई नज़्म का सफ़र अब भी नई नज़्म का सबसे मेयारी और माकूल इंतखाब तस्लीम की जाती है। खलीलुर रहमान आज़मी की तीन शेरी मजमुए शाये हो चुके हैं। पहला है कागज़ी पैरहन जो कि उन्नीस सौ पचपन में हुआ था, नया अहदनामा जो कि उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था, ज़िंदगी है ज़िंदगी है उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था, आसमां ए आसमां के नाम से उनकी शायरी का एक इंतखाब भी दो हज़ार ईस्वी में मंज़र आम पर आया। उनकी तनकीदी <coughs> सॉरी उनके तनकीदी मज़ामीन के मजमुए फ़िक्र व फ़न जो कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी में सॉरी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में शाये हुआ, ज़ाविया निगाह ये उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में शाये हुआ, मज़ामीन नौ जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में शाये हुआ, बहादुर शाह ज़फ़र की शायरी का इंतखाब तफसीली मुकदमे के साथ नवाए ज़फ़र के नाम से उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में ये शाये हुआ था। इसी तरह उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में मसनवी सहरुल बयान पर भी एक भरपूर मुकदमा लिखकर उन्होंने शाये किया था। मुकदमे कलाम आतिश किताबी शक्ल में उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में मंज़र आम पर आया। रशीद अहमद सिद्दीकी की निगरानी में खलीलुर रहमान आज़मी ने तहकीक की थी और उनके तहकीकी मुकाले उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में शाये हुआ, जिसे अब भी मेयारी तहकीकी मक़ालात के ज़ुमन में एक नमूने के तौर पर देखा जा सकता है। खलीलुर रहमान आज़मी अपनी तनक़ीद में तवाज़ुन और शायरी में गहरे इंसानी सोज़ की शमूलियत के लिए एहतराम की निगाह से देखते देखे जाते हैं। धीरे धीरे यह महज़ूनियत उनकी शायरी में बढ़ती ही गई। आखिरी ज़माने में उनके यहाँ मौत का एहसास और ज़िंदगी के सिमटने का अंदाज़ बार बार उभरता है। अपनी तवील बीमारी के दौरान तो उन्होंने अपने खुतबे भी लिख लिए थे, लेकिन इस गम अंगेज़ में भी ज़िंदगी के हक़ाइक़ से फ़रार के बजाय मुकाबला आराई देखने को मिलती है। यही खलील साहब की शायरी का सबसे रोशन पहलू है। तीसरा सवाल है कि यहाँ पर कुछ इशार दिए गए हैं, इसकी तशरीह आप लोगों को करनी है। पहला है, यारों ने खूब जाके ज़माने से सुलह की, मैं ऐसा बददिमाग यहाँ भी पिछड़ गया। अब क्या बताए क्या था ख़यालों के शहर में बसने से पहले वक्त के हाथों उजड़ गया। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा। सूरज है गोना मेहरबा है सर पर नीला साहिबा, ए आसमां ए आसमां दायम रहे साया तेरा। ये सारे शेर का तशरीह करना है। देखते हैं, सबसे पहले शेर का तशरीह किया गया है कि ज़ेर नज़र शेर खलीलुर रहमान आज़मी की ज़ेर निसाब पहले गज़ल का चौथा शेर है। इस शेर में शायर ने ज़िंदगी के गम व अफसरदगी का इजहार किया है। चुनांचे शायर कहता है कि मेरे अहबाब लोग ही अक्लमंद निकले कि उन्होंने वक्त और उसके हालात से समझौता कर लिया और दुनियावी कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन शायर अपने आप को बददिमाग कहते हुए यह साबित करना चाहते हैं कि मैं ज़माने के तकाज़ों के साथ नहीं चल सका, इसलिए इस मामले में भी मैं पिछड़ गया। आज़मी के यानी कि खलीलुर रहमान आज़मी के इस शेर में गहरी महजूनियत छाई हुई है। दूसरे शेर का यहाँ पर तशरीह किया गया है कि पेश नज़र शेर खलीलुर रहमान आज़मी की ज़ेर निसाब पहली गज़ल से माख़ूज़ है और गज़ल का मक्ता भी है। इस शेर में शायर ने ख़यालों के शहर और उजड़ गए जैसे अल्फाज इस्तेमाल करके शेर में वज़न व मलाल की एक नई कैफ़ियत पैदा कर दी है। इन अल्फाज के पस मंज़र में अगर देखा जाए तो यह नतीजा निकलता है कि शायर ने क़ल्बी व अंदरूनी व वाक़यात के साथ क़ल्बी व अंदरूनी वाक़यात के साथ अपनी ज़ाती जज़्बात व एहसासात को भी शामिल कर शामिल कर दिया, तभी इन अशार में दर्द और ठेस की शिद्दत हद से ज़्यादा दिखाई देती है। शायर यह कहना चाहता है कि हम दुनियावी कामयाबी से पहले ही ज़िंदगी से दुनियावी कामयाबी से पहले ही ज़िंदगी से एक मिनट रुक जाए ज़िंदगी से ज़िंदगी से रुख्त सफ़र बांध चुके हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, यही वाला मतलब तीसरे शेर की तशरीह की गई है।
कि ज़ेर नज़र शेर खलीलुर रहमान आज़मी के ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल का मतला है। इस शेर में शायर ने इंसानी ज़िंदगी के गहरे तजुर्बात को पेश किया है। यह गज़ल उनके जिन यह गज़ल उसने ज़िंदगी के आखिरी दौर में कही है, जहां वह हर वक्त और हर कदम पर मौत के मुहीब आहट को सुन रहे थे। इस सफ़र में वह मौत की बांसुरी पर ज़िंदगी का गीत गाने की बात कर रहा है। इसके बावजूद ज़िंदगी के ज़िंदगी की सरसब्ज़ियों और रानाइयों को दुआएं देता देता हुआ नज़र आ रहा है और इसकी रजाइयत पसंदी की बेहतरीन मिसाल है। मतलब कि ये तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को इसका तशरीह पढ़ रही थी, आप लोगों को पढ़ा रही थी, तो बता चुकी हूँ कि हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, है ज़िंदगी है ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा, यानी कि सामने मौत भी खड़ी है फिर भी मौत की बांसुरी पर जो शायर हैं वो ज़िंदगी का नगमा गा रहे हैं, यानी कि वो मरना नहीं चाहते हैं, उनको ज़िंदगी से मोहब्बत है, वो जीना चाहते हैं। चौथे शेर की यहाँ पर तशरीह की गई है कि पेश नज़र शेर खलील रहमान आज़मी की ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल का मक्ता है। इस शेर में शायर ने लफ्ज़ आसमान आसमान को पेश करके तकरार की सूरत पैदा की है। शायर अपने शेर में मानवी वसात पैदा करने के लिए कभी कभी यह इल्तिज़ाम करता है। शायर की यह बड़ी खूबी है कि इसने तकरार के ज़रिए अशार में शिद्दत पैदा करने की कामयाब कोशिश की है। इस शेर में शायर ख़ास तौर से आसमान को अपना मुहाफ़िज़ तस्लीम करते हुए दुआओं से नवाजा है। अब यहाँ पर सही मिसरों की पहचान करनी है। अब क्या बताऊँ ख़यालों के शहर में क्या था, नहीं ये नहीं होगा। ख़यालों के शहर में ये भी नहीं होगा। अब क्या बताऊँ क्या था ख़यालों के शहर में, यही है सही मिसरा, यानी कि तीसरा वाला जो मिसरा है ये सही है। उसी तरीके से हम बांसुरी पे गाते रहे नगमा तेरा, ये भी नहीं होगा। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, तीसरा वाला जो है मिसरा ये सही है, ये भी गलत ये भी गलत, ठीक है। मंजिल तो क्या हमको मिले चलता रहे रास्ता तेरा, जी हाँ इसका पहला वाला ही सही है, ये दूसरा दूसरा गलत हो जाएगा। वही बात यहाँ पर लिख दिया गया है जवाब में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर पाँच है कि जिनसियत ज़ाहिर करना है, यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं उनका। छाँव, बैठ जाता हूँ जहाँ छाँव घनी होती है, तो छाँव जो है ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, जिन्स ज़ाहिर हो गया। उसी तरीके से अयादत, बीमारों की अयादत करनी चाहिए, अयादत भी जो है ना ये भी मुअन्नस लफ्ज़ है। सुलह, सुलह अच्छी चीज़ है, सुलह भी मुअन्नस लफ्ज़ है यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। नगमा, तेरा नगमा खुश आवाज़ है, यानी कि नगमा जो है ना ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। मुकद्दर, उसका मुकद्दर ही ख़राब है, यानी कि मुकद्दर मुज़क्कर लफ्ज़ है। मेहरबानी, या आपकी मेहरबानी है कि आप तशरीफ़ लाए, मेहरबानी जो है ना ये मुअन्नस लफ्ज़ है। वाहिद से यहाँ पर जमा बनाना है और जो जमा लफ्ज़ है उनका वाहिद बनाना है। जैसे कि दुश्मनों, दुश्मनों ये जमा लफ्ज़ है, इसका वाहिद बना दिया गया है दुश्मन। ज़माना ये सॉरी यहाँ पर दुश्मनों जो है ना ये जमा लफ्ज़ है, इसका वाहिद बना दिया गया है दुश्मन। और ज़माना जो है ना ये एक वाहिद लफ्ज़ है और इसका जो है जमा बना दिया गया है ज़माने या फिर अज़मना। मेहरबानियाँ ये जमा लफ्ज़ है, इसका वाहिद बना दिया गया है मेहरबानी। अमवात ये जमा है यानी कि प्लूरल है, इसका सिंगुलर बना दिया गया है मौत। ज़िंदगियों ये प्लूरल है, इसका सिंगुलर यानी कि वाहिद बना दिया गया है ज़िंदगी। यारो ये जमा है, इसका वाहिद है यार। कोताही ये वाहिद है और इसका जमा है कोताहियाँ। मंजिल ये वाहिद है और इसका जमा होगा मनाजिल। जंजीर ये वाहिद है और इसका जमा होगा जंजीरों। तो ये हो गया टोटल क्वेश्चन, यानी कि chapter number eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two और ट्वेंटी थ्री, छः के छः चैप्टर का हम लोग क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। किसी भी तरह का कोई भी डाउट बचा हुआ है आप लोगों के माइंड में तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी जो कुछ भी समझाया गया अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे वीडियो को, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, हो सके तो स्टेटस लगा दीजिएगा ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करके और क्या करना है, इस वीडियो का लाभ उठाना है खुद भी और दूसरों को भी, दूसरों तक भी पहुंचाना है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।